सो टेक फैमिली, आज हम बात करेंगे अगर आप ऑफिस में काम करते हो, प्रेजेंटेशन रेडी करते हो, ऑनलाइन काम करते हो, ऑफलाइन काम करते हो या वर्क फ्रॉम होम करते हो, उसके साथ साथ अगर आपको बिजनेस के लिए लैपटॉप चाहिए, ट्रैवलिंग के लिए लैपटॉप चाहिए, मतलब हर एक कैटेगरीज के अकॉर्डिंग मैं आज आपको लैपटॉप रिकमेंड करने वाला हूँ। ज़्यादा बताकर कंफ्यूज नहीं करूँगा, टॉप थ्री लैपटॉप बताऊँगा जो कि लाइक पचास हज़ार के प्राइस रेंज में पैसा वसूल होंगे। अगर आप जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में मेरी वीडियो देख रहे हो, बाय करना चाहते हो, सभी के वैसे बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिए। अभी बात करते हैं लैपटॉप की। तो अभी बात करते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री पे यार मैंने रखा है Msi की ओर से लैपटॉप। सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ बता दूं कि लैपटॉप में कमी कोई नहीं है। इसको नंबर थ्री पर रखने का एक रीज़न है कि यार कई सिटी एंड स्टेट में ना इनका जो सर्विस सेंटर है वो नहीं मिलता। तो अगर आप एक छोटे गांव से आते हो, छोटे शहर से आते हो, तो देख लेना कि आपके शहर में, आपके सिटी में इसका सर्विस सेंटर मिल रहा है या नहीं मिल रहा। अगर नहीं मिल रहा तो इस लैपटॉप की ओर मत जाना, अगर है तो आप जा सकते हो, ठीक है। अगर मैं स्पेसिफिकेशन की बात करूं, 15 इंच के साथ आपको फुल एच डी डिस्प्ले मिलेगी, 16 रिफ्रेश रेट के साथ A M D Ryzen 5 इसमें प्रोसेसर मिलेगा डबल फाइव डबल जीरो you के साथ, छः कोर का ये प्रोसेसर है, एट जी बी रैम है, सिक्सटीन जी बी रैम अपग्रेड कर सकते हो, प्लस आपको फाइव ट्वेल्व जी बी आपको एस एस डी मिलेगी। M point two N V M E S S D मिलती है, नॉर्मल एस एस डी नहीं मिलती डाटा वगैरह ट्रांसफर करने के लिए। एंड अगर आप कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करोगे उसको ईजिली हैंडल करेगी ये एस एस डी, ठीक है। A M D Radeon graphic card मिलेगा, operating system Window ten, all ports मिलेंगे एंड ये कार्बन ग्रे कलर में देखने को मिलेगा। वाईफाई सिक्स की सपोर्ट मिल जाती है, ब्लूटूथ वर्जन की बात करूँ आपको फाइव पॉइंट जीरो देखने को मिल जाएगी Msi मॉडर्न 15 में। तो यार मैंने आपको इसके स्पेसिफिकेशन बता दिए। अभी बात करते हैं इसके प्राइस रेंज की। तो ये लैपटॉप आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड के प्राइस रेंज में अप्रॉक्स मिल जाएगा। प्राइस ऊपर नीचे जा सकता है, प्राइस फिक्स नहीं होता, अमेज़न पे तो बिल्कुल भी नहीं होता। ये चीज़ आप ध्यान में रख लेना। बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो अगर आपको चेकआउट करना है, बाई करना है, जैसे भी करना चाहते हो भाई आप कर सकते हो। वैसे इसका लुक वगैरह बहुत अच्छे है, मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। अगर आप एक छोटे गांव से आते हो, छोटे शहर से आते हो, तो देख लेना कि इसका सर्विस सेंटर आपके शहर में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। आगे बात करते हैं नंबर टू की। नंबर टू की बात करूं, नंबर टू पे यार मैंने रखा है Lenovo IdeaPad को। अगर मैं इस लैपटॉप की बात करूं, प्राइस रेंज से स्टार्ट करते हैं, आपको forty six thousand two hundred twenty rupees के प्राइस रेंज में ये लैपटॉप मिलेगा, जो स्पेसिफिकेशन अभी बताने वाला हूँ। 15.6 इंच के साथ आपको डिस्प्ले मिलेगी, फुल एच डी डिस्प्ले है, 250 निट्स ब्राइटनेस के साथ। A M D Ryzen 5 इसमें भी प्रोसेसर मिलेगा डबल फाइव डबल जीरो you के साथ, जो सेम प्रोसेसर Msi मॉडल में देखने को मिलता है। एट जी बी रैम है, ट्वेल्व जी बी रैम अपग्रेड कर सकते हो, फाइव ट्वेल्व जी बी आपको S S D, A M D Radeon graphic card, operating system Window eleven मिल जाती है, एम एस ऑफिस मिलेगा ट्वेंटी ट्वेंटी वन मॉडल, ठीक है। आपको सेवन आवर्स का बैटरी बैकअप मिलेगा, रैपिड चार्जर भी मिलेगा, एटी परसेंट चार्ज कर सकते हो अपने लैपटॉप को सिर्फ और सिर्फ एक घंटे में। सेवन ट्वेंटी web camera, ports की दिक्कत नहीं आएगी, वाईफाई सिक्स की सपोर्ट, ब्लूटूथ वर्जन की बात को फाइव पॉइंट जीरो मिल जाता है एंड ये लैपटॉप बैकलिट कीबोर्ड के साथ मिलता है। तो यार इन तीनों में से बेस्ट कौन सा है अभी नहीं रिकमेंड करने वाला। वीडियो के एंड में मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा लैपटॉप किस कैटेगरीज के लिए बेस्ट होने वाला है, अभी नहीं बताने वाला। अभी मैं आपको लैपटॉप के बारे में बता रहा हूँ, स्पेसिफिकेशन बता रहा हूँ, वो चीज़ सुन लो, उसके बाद आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आपको किस लैपटॉप की ओर जाना है। आगे बात करते हैं नंबर वन की। तो नंबर वन की बात करते हैं। नंबर वन पे यार मैंने रखा है Hp पवेलियन को। तो यार अगर आप पचास हज़ार बजट लेके जा रहे हो या एक दो हज़ार एक्स्ट्रा पे कर सकते हो तो भाई आप इस लैपटॉप की ओर जा सकते हो। अगर मैं स्पेसिफिकेशन की बात करूं, फोर्टीन इंच के साथ full H D display, two fifty nits brightness के साथ, ए एम डी राइजन फाइव मिलेगा five six two five U के साथ, छः कोर का ये भी प्रोसेसर है, एट जी बी रैम है, सिक्सटीन जी बी रैम अपग्रेड कर सकते हो, फाइव ट्वेल्व जी बी आपको S S D, A M D Radeon graphic card मिलेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम विंडो इलेवन, ट्वेंटी ट्वेंटी वन आपको एम एस ऑफिस मिल जाता है, पोर्ट्स की दिक्कत नहीं आएगी, seven twenty P web camera, Alexa built in मिलेगा, वाईफाई सिक्स की सपोर्ट, ब्लूटूथ वर्जन की बात करूँ को फाइव पॉइंट टू देखने को मिलेगा एंड ये लैपटॉप आपको बैकलिट कीबोर्ड के साथ देखने को मिलेगा। तो यार स्पेसिफिकेशन मैंने आपको Hp पवेलियन फोर्टीन के भी बता दिया। अगर मैं प्राइस रेंज की बात करूं, प्राइस रेंज मैंने आपको पहले भी बता दिया था, मैं आपको रिपीट कर देता हूं कि आपको पचास हज़ार से लेकर फिफ्टी टू थाउजेंड के प्राइस रेंज में अप्रॉक्स मिल जाता है। प्राइस ऊपर नीचे जा सकता है बिकॉज अमेजोन पे फिक्स नहीं होता। अभी कंक्लूजन की बात करते हैं कि इनमें से लैपटॉप कौन सा बाय करना चाहिए। तो भाई अगर आप स्टूडेंट हो, ऑनलाइन क्लासेस लगाते हो, ऑफिस वर्क के लिए चाहिए, एनिमेशन करनी है, ग्राफिक डिजाइनिंग करनी है, प्रोग्रामिंग करनी है, कोडिंग करनी है, कोई भी चीज़ करना चाहते हो तो भाई मेरी ओर से रिकमेंड आपको ये है कि आप Hp पवेलियन फोर्टीन की ओर ही जाओ, बिकॉज ये ट्रैवलिंग के लिए भी अच्छा होने वाला है। फोर्टीन इंच के साथ डिस्प्ले है, ईजी टू यूज़ है, ईजी टू कैरी है, इसका डिज़ाइन लुक स्पेसिफिकेशन बहुत ही ज़्यादा अपर है। एंड अगर आप एक मिडिल क्लास फैमिली से आते हो, चार से पाँच साल अगर आपने एक लैपटॉप को यूज़ करना है तो तब भी मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप Hp पवेलियन फोर्टीन की ओर ही जाओ। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको सभी के बता दिए, कंक्लूजन भी बता दिया। अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खत्म। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अभी मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ, कोई नया टॉपिक लेकर आएंगे, आप सभी के साथ शेयर करेंगे। So thank you.